किसी ने सची कहा है कि एक पल में क्या हो जाए कोई नहीं बता सकता है कुछ ऐसा ही हुआ है हावडा मुंबई मेल में यात्रा कर रहे लोगों के साथ एक जटके में ट्रेन के 18 डब्बे पट्री से उतर गए और दो लोगों की जान भी चली गई इस रिपोर्ट में देखें मौद पर मुआबजे का मरहम बेपट्री हुई ये ट्रेन हर तरफ मची चीख पुकार इस भयावर तस्वीर को जिसने भी देखा उसके रॉंग्टे खड़े हो गए दिल को देहला देने वाली ये तस्वीरे हैं जारखन के चक्रधरपूर रेल मंडल की जहां हाबड़ा मुंबई मेल एक्स्प्रेस डिरेल हो गए ट्रेन के 18 डिवे पट्री से उतर गए इस भेशन हादसे में दो यात्रियों की मौद हो गए और 20 से ज्यादा यात्री घायल हो गए हादसे सुबए 3 बचकर 45 मिनट के आसपास हुआ बताया जा रहा है कि ट्रैक पर एक माल गाड़ी डिरेल हो गई थी और 120 की स्पीट में आ रही ट्रेन उससे तकरा गई जिससे पैसेंजर ट्रेन भी डिरेल हो गई हादसे के बाद अपरा तफरी मच गई मौके पर रस्क्यू की ट्रिम पहुची और राहत बचाओकार शिरू किया हादसे के बाद प्रदेशो सरकार की टीम मौके पर पहुचे और फिड़तों को हर संभव मदद का भरूसा दिया जारखन सरकार ने मृतक के परिजनों को 2-2 लाग और घायलों को पचास-पचास हजार मुआपद देने का ऐलान किया है ब्रेल मंत्राले ने भी मृतकों के परिजनों को 10-10 लाठ और खायलों को पाच-पाच लाठ की मदद देने का ऐलान किया है मुर्ख्यमंत्री जी ने कहा है कि जो मुर्तक है उनको उनकी आत्मा की सांती की काम्ना भी उन्होंने की है। अब हम आपको बताते हैं कि बीते कुछ सालों में छार्खन में कौन से बड़े रेल हाथ से हुए है 20 माई 2021 सिम्डेगा में पैसेंजर ट्रेन का इंजन पट्री से उत्रा बड़ा हाथ सा ठला ज्यादा नुकसान नहीं हुआ 18 सितंबर 2023 ट्रेन स्टेशन पर रेड सिगनल को पार कर आगे बढ़ गई बड़ा हाथ सा होते होते रह गया ट्रेन में कई यात्री थे 18 जन्वरी 2024 गमरिया रेलवे स्टेशन के पास चार लोग की ट्रेन से कटकर मौत कोहरे के चलते नहीं दिख पाए थे तेज रफ्तार ट्रेन 28 परवरी 2024 कलजारिया के पास ट्रेन के चपेट में आए 12 लोग दोकी मौत आग लगने की अपवाह के बाद मची थी अपरा तफ्री लगतार हो रहे रेल हाथ सो को देखकर सवाल उठते हैं कि आखिर इन हाथ सो का जिम्मेदार कौन है अब रेल हाथ से पर उठ रहे सवाल को भी जराब समझ लेजे देखे देश में एक और बड़ा रेल हाथ सा हो गया जारकन के चक्रधर पुर इलाके में ट्रेन डिरेल हो गई हावडा मुंबाई एक्सप्रेस के 18 डिब्बे जो हैं वो पट्रे से उतर गए मालगारी एक ट्रेक पर डिरेल हुई थी दूसरे ट्रेक पर आ रही ट्रेन उसकी चपेट में आ गई अब पिछले साल भर में पिछले साल भर में ही कई रेल हाथ से हो चुके हैं आए दिन ट्रेन के डिरेलमेंट की खबर आती रहती है बिहार ओडिशा के साथ साथ जारखन में ट्रेन हाथ से हुए देखे बार बार हाथ से की बाद भी सस्टम पर अब सवाल उठ रहे हैं चगधरपूर के हाथ से में दू यात्रियों की जान भी चली गई और कई ऐसे यात्री थे जो की इस हाथ से में जख्मी हो गए है